अब पर यह है लेक्षिन नुमर 25 की लेक्षिन नुमर 25 के अंदर हम बहुत से बहुत से बहुत हैं जो हमने पहले पढ़े हुए हैं सिर्फ दो से तीन टॉपिक्स हैं जिनके बारे में आज हम ज्यादा डिस्कुशन करेंगे एक है default function arguments, second है inline functions and third है function overloading तो default function arguments क्या होते हैं जब हम किसी function को किसी जगा पर call करवाते हैं और call करवाने के बाद हम उसमें कोई नई value नहीं देते बस उसे call करते हैं और उसकी data जो भी output उसका return हो रहा होता है वो हमें वहाँ पर हो जाता है show तो उसे हम कहते हैं default function argument अब इसके अंदर यह सबसे पहले topic जो हमें अक्शली नज़र आ रहा है structure programming इसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ कि structure programming क्या होती है, कैसे होती है, सब कुछ बताया हुआ है इस मिसली theory है, ज्यादा कुछ है नहीं है उसके बाद आता है default function argument, default management argument कुछ नहीं है कि हमने एक function बनाया किसी return data type की नाम से function का name है f और f के अंदर हमने कुछ values दे दी int की value है उसकी number है 1, double की जो x की value है 10.5 और फिर क्या हुआ हमने उस data को show करवा लिया, that's it यह था default की बात कि हमने function के अंदर ही कुछ values दे दी और उसको हमने किस तरह से process करवा के show करवा दिया हमने खुद से value नहीं दी तो यह होगी default कि आप एक bag लेते हैं, bag के अंदर दो से तीन pockets होती है जिप लगी होती है, तो वह होता है उसका default, अगर आप खुद से उसके अंदर कुछ add up कर लेते हैं, तो वह फिर दार है default नहीं रहता, तो यह चीज़ थी इसके अंदर default की, कि हम function बनाते हैं वक्त ही उसके अंदर कुछ values को pass कर देते हैं, ताकि हम बार में उन values को उसी तरह यूज़ कर सकें, without any change, तो वो होता है default function argument, next topic पे हम आते हैं, यह इसकी छोटी से detail है, default function की, इसके बार में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, इसके अंदर हमने एक function मनाया, जिसके अंदर हमने कुछ values देती, values देने के बाद हमने क्या किया, कि main में जाके उसको as a default call कर लिया तो जो arguments हमने दिये थे function को define करते वक, function declare करते वक, तो वो के वो ही arguments जो है, वहाँ पे show होगे, next में हमने क्या किया, कि हमने show के अंदर 5 लिख दिया, it means कि show वाला यह जो function है, इसके अंदर जो पहला argument है, जिसके अंदर लिखा है, int मतलब जो उसकी value 1 है, वो बन जाएगी 5, और बाकी रहेगी, वैसे कि 2.3 और 4, next में क्या किया है, कि मैंने first value दे दी 6, second value मैंने 7.8, तो first value जो है, वो 6 बन जाएगी, second जो है, 7.8 बन जाएगी, third जो long की value है, वो 4 ही रहेगी, इससे तरह मैंने एक और argument बनाया, जिसके अंदर मैंने 3 arguments को change कर दिया, it means कि 3 arguments अब default नही ही रहे, इसके अंदर first था 9, second है 10.11, और third में 12, यह एल जो है, वो गलती से लिखा गया है, यहाँ पे, तो इसमें क्या होगा, कि जब यह वाल argument run होगा, तो according to our function definition, कि किस तरह से उसको show करवाना है, तो वो जो है, यहाँ पे show हो जाएगा, कि first is equal to 1, जो कि यह default वाला है, ज third 4 है, first, second, third हमने define किया हुआ, यहाँ पर यह आपको functions के बारे में पता होगा, second में क्या किया था हमने, कि हमने first value change कर दी, तो first value change होगी, बाकी वैसी की वैसे ही, फिर third में, दो change, third वैसी ही, और इसके अंदर हमने सारी values को change कर दिया, तो इनके अंदर यह तीन वाली values है, इन to function declaration, जो values उसके अंदर पास हो रही है, वो ही की value यहाँ पर store होगी, वो ही values हमें show होगी, तो वो होता है default, जो अब तक हम default ही करते आए थे, next आता है placement of variable declaration, कि जब हमने कोई variable declare करना होता है, तो उसके हम placement कैसे करते हैं, और उसका best तरीका यह है, कि जीस जगा पे हमें variable required होता है, उस जगा पे हम जाके अपने variable को लिखें, जैसे इसी function के रिलेटर मैंने भी एक program लिखा था, actually पहले मैंने ये video record की थी है, लेकिन वो record हुई ही नहीं, problem था तो ये function मैंने तब लिखा था, इसमें क्या है कि मैंने एक function ये लिखा, second function ये लिखा, अब next जब हम आएंगे तो अब ये लिखेंगे कि ये दोनों function के नाम सेम क्यों है, इनको mention कर लेता हूं है, second जो था, वो है हमारी, इस अब जो हमारा main topic था, वो क्या था, yeah, variable declaration, तो इसके अंदर हमने दो variable declare कि है, x के name से और y के name से, चुके हमें x और y की, यहाँ पे जरूरत थी, let's suppose कि यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है, main में हम गे, हमने इतनी lines लिखी, ठीक है, इतनी lines लिखने के बाद हमें feel हुआ, कि यहाँ पे हमें एक और variable चाहिए, तो हम क्या करते हैं, कि int z वहाँ पे कर दिया, उसके बाद अपना title ने start कर दिया, इसका benefit यह है, कि एक तो हमें बार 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 उप फिर रहे हैं, तो यहाँ से स्क्रोल अप करके उपर आएंगे, यहाँ पे आके added करेंगे z, तो उससा निस्बत जो best है, वो यह है, कि जहाँ भी हमें required है, वहाँ पे हम उसको declare करने time भी बचता है, और program जो है, वो समझ के काबिल भी होता है, तो मैं इसको कर जोता हूँ, undo, यह, तो next हमारा यह, तो अपिक साजी, placement of variables को कहाँ कहाँ declare करना चाहिए, तो बेस तरिका यह है, कि जहाँ उसकी जुरूत हो, वहाँ जाके declare करो, जैसे इसके अंदर है, कि यहाँ पे for loop चलाई है, और for loop के अंदर एक variable required था, उन्होंने variable का नाम लिखा है, line number, तो int line number के ना is equal to 22 कर दिया, अब इसके दो तरीके थे, एक तो यह था कि हम loop start करने से पहले ही लिखते है, int line number, comma, temporary, और दूसरा तरीका यह था कि जहाँ ज़रूत पड़ी, वैसे वैसे हम declare करते है, जो कि the best तरीका है, इससे ही होता है, कि हम भूलते नहीं है कि कौन से variable हमने use कर ली है, य वहां जाके आपको एक variable पड़ती है, तो आप क्या करोगे, या तो आप सब से उपर पहले जाओकर जाकर देखो कि कुछ variable पड़े है, अगर आपको लगता है कि पता नहीं है variable मैंने use किया है, पहले या नहीं किया पहले, फिर आप उन 1000 lines को inspector करोगे, 1000 lines को check करोगे, कि कहीं म पिर 1000 lines को आपके अपना प्रोग्रम में लिखोंगा, तो उससे इन सारे जंजट से बचने का एक ही तरीका है, 1000 lines पे आप पिर रहे हो, वहां जाके आपको किसी variable के दूरत पड़ी, तो 1000 lines पे लिखो, int, अपना variable, semicolon, और अपना आपके प्रोग्रम स्टार्ट करते हो, तो य मैक्रोज हम यूज करते हैं किसी value को fix करने के लिए, कि जैसे हम hash define यूज किया था, और hash define की अंदर हमने आगे लिखा था पाई, और पाई को हमने value दी थी 3.15, तो उसका क्या था कि पाई नेम का एक variable declare हो गया था, जिसकी एक fix value बने 3.14 something, उसमें मैंने आपको एक और चीज इस additional बताई थी कि यहां पर हम चाहें, तो पाई की जगा पर कोई variable name भी लिख सकते हैं, और चाहो तो कोई function भी लिख सकते हैं, और जब हम hash define को use करते हुए, कोई function लिखते हैं, और उसके बाद हम बताते हैं कि एक function ने करना क्या है, उसे हम कहते हैं inline function, अभी inline function का benefit क्या ह हम normally कोई function लिखते हैं, तो main से पहले हम एक function लिखते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, कि main में आते हैं, और main में आनीक बाद अपने outputs करने होते हैं, और main के बाद हम 3-4 line में define करते हैं कि हमारे function ने करना क्या है इसमें क्या है कि just hash define लिखो main से पहले अपने function का name लिखो और उसी के आगे लिख दो कि function ने करना क्या है तो 3-4 line का process जो है यह नॉर्मली 3-4 line का process 5-6 line का process maximum बहुत होसे पती हैं तो 1 line का process जो आपको एक ही line के अंदर cover हो गया अब आपकी एक function है उसका मकसद है square करना तो square means x multiply x दो नमर को आपस में multiply करना यनिक उसका square लेना तो वो एक ही line में लिखते हो भाई इसने ये करना है एक आप और function बनाते हो addition के name से उसने क्या करना है कि 2 या 2 से ज़्यादा values को add करना तो क्या करो hash define add उसके बाद bracket का और bracket के अंदर जिन जिन variables को use करना है add करने के लिए उनको लिखते जाओ जैसे i, j, k, l, m, n, o, p को मा लगाते जाओ और अपने variables के नाम लिखते जाओ चाहिए 26 के 26 हो जाओ जितने भी combination हम बना सकते हैं लिख दो एक ही line के अंदर और उसके बाद कहो कि इन्होंने करना क्या है इन्होंने आपस में add करना है खुद को तो a, b, c, d, e, so on करते जाओ जितने भी आपके variables है और उस सारी चीज़ को एक ही line के अंदर लिख दो तो ये बन जाते हैं हमारे in-line functions और जब हमने उसका output required होगा कि जैसी x multiply x का output हमें चाहिए तो जिस जगा पे वो output हमें चाहिए होगा उस जगा पे हम उसी तरह function calling के method को use करते हुए square into x के आगे same column लगा के उसको main में call कर लेंगे तो ये होते हैं जी in-line functions अब in-line functions के अंदर macros का फोड़ा सब use हो रहा है ये था हमारा in-line function ये है हमारा macro जब हम इनको कठे use करते हैं तो ये एक line यहाँ पे लिखी होगी है अब इसको पढ़ने का तरीका कुछ यूँ है hash define था max name का एक variable हमने declare किया और उसके अंदर हमने एक max name का function declare किया और उसके अंदर हमने दो variables दे दिये a और b की name से और आगे जो हमने अपनी condition दी है इस form में code की form में syntax की form में इस condition का मतलब है if a is greater than b यानकि a greater than b या ये question mark लगा हुए it means कि if a is greater than b then execute a or execute b ये column लगा है इसका मतलब है और तो अगर ये a b से बड़ा है चेक करो question mark की वज़ा से अगर a b से बड़ा है तो a को execute कर दो अगर नहीं बड़ा तो b को execute कर दो तो ये तरीका होता है inline functions को use करने का और statement या if जो statement हमने एक ही line के अंदर अगर लिखती हो तो हम इस तरह से लिखते हैं ये function जो है मैंने पहले आपको जैसे बताया कि मैंने विल्यों पहले record की थी बार को हुई ही नहीं तो ये function मैंने तब लिखा था लेकिन आपको शिकार होंगा मेरा अपना time भी waste ना हो तो इस function को आप खुद कर लेजीगा एक function जो बाहर लिखा हुआ है उसके अंदर में आपको बागी चीज़ें भी बता दूगा next आता है function overloading का function overloading की बात ये है next भी हम पढ़ेंगे class overloading के बारे में constructor overloading के बारे में और operator overloading के बारे में तो सब चीज़ जो overloading होती है वो तब ये होती है एक ही चीज़ के हम double काम के तौर पर यूज़ करते हैं तो वो होती है function overloading जैसे यहां भी ये program हमें लिखा हुआ था इसमें क्या किया होता कि int my function के name का मैंने एक function बनाया जिसके अंदर मैंने एक argument दिया x variable मैंने इसके इसके इना डिकलेर कर दिया second मैंने क्या किया कि उसी data type का ये चीज़ आपने याद रखनी है कि एक ही function का name जैसे my function और my function एक ही name को आप different return data type के तौर भी यूज़ नहीं कर सकते ये नहीं कर सकते int my function उसके बाद double my function करेंगे थोड़ा सा problem होगा उस चीज़ को आपने याद रखनी है ये चीज़ जब आपने यहाँ पे इस तरह से difference करना है तो उसके अंदर रखिए रखें कि आपने अंदर वाले जो inputs हैं उनको भी चेंज़ करना है आप ये नहीं कर सकते int square int i और यहाँ पी ये नहीं कर सकते double square double i नहीं कर सकते आपको ये वाला variable चेंज करना बड़ेगा यही चीज़ मैं यहाँ पे बता रहा था कि आप इस तरह से इकठा अगर यूज करना यह यह नहीं कर सकते int my function int x और double my function double x ऐसे नहीं कर सकते आपको फिर अगर चेंज करना है तो variables भी चेंज करने पड़ेगे फिला हम बात करते है function overloading की इसमें क्या है कि integer data type हमने return type रखनी है मैं अपने function का name लिखना है और इस function ने करना किया है कि x का एक variable है वो store करवाना है या उस पे process करना है next हमने क्या किया कि उससी data type के अंदर उसी function को दोबारा लिखा और उसके अंदर वो पहले वाला x भी दिया यह भी चीज याद रखनी है कि अगर सेम है तो पहले वाला x भी दिया अगर data type सेम है सब कुछ तो पहले वाला x भी दिया और उसके बार उसके अंदर y मतलब एक additional हमने और variable जो है वो declare कर दिया तो यह चीज बन जाती है function overloading कि एक ही function को दो बार लिख लेना या दो बार use करना कथा एक ही प्रोग्राम के अंदर तो उसे हम कहते है function overloading अब यह function overloading work कैसे करती है इसमें और कुछ नहीं है इसमें कुछ special नहीं है कि यह ऐसे work करती है यह इस तरह होता है ऐसा कुछ नहीं है बस बस एक ही function का हमने दो बार नाम लिख दिया बाकी बाकी मैं हम main मैं मैंने के बाद क्या किया कि x और y जो हमने दो variables रूज कर रही है यहां main के अंदर declare कर दिया उसके बाद किया किया कि मैं जाता हूं कि my function x की value है मुझे वो मिल जाए और my function x और y की value है मैं जो मेरा second वाला function है उसकी value मुझे यहां पर cout हो जाए शो हो जाए बस और कुछ नहीं चाहिए अब वो होंगी कैसे हम main के बाद अपना define करेंगे कि हमारे इस function ने और इस function ने करना क्या है तो पहले इस function का name लिखो int my function int x और बता दो कि उसने क्या क्य value दी और return किया x multiply x यानिके हमारा जो output हमें मिला x multiply x यानिके 25 यहां पर store हो जाएगा यह जब खतम हुआ यहां पर उसके बाद हमने फिर अपना ने function का नाम लिखा और लिखने के बाद क्या किया int my function int x और int y और उसमें हमने क्या किया कि x को हमने 5 value दे दी again और y को हमने value दे 3 और return हमने क्या करवाया x plus y यहनके 5 और 3 आठ हमें यहां पर return कर दो तो हमें जो output मिलेगा 25 उसके बाद यहां इसके विज़े से 2 lines की होगी space और उसके बाद हमें मिलेगा 8 अब चले हम इसको run करते है compile बना बेल है किया हुआ तो यह हमें मिल गया है output 25 और 8 तो एक ही program के अं I think function overloading का मैंने आपको बता दिया, example मैंने आपको अंजा दिया, तो यहां होता है हमारा lecture number 25 complete, take care, Allah